Hello my dear students, you are welcome to the e-learning class of class 6 Hindi वसंत आपका कक्षा चटी के e-learning Hindi के वसंत के कक्षा में स्वागत है इस हफते क्या ये दूसरा क्लास है पहले क्लास में हमने अक्षिनों का महत्व चाप्टर पढ़ा था और उसको जाना था साथ ही हमने उसके शब्दार्थों को भी किया था मैंने बताया था कि अक्षर हमारे लिए क्यों important है और अक्षरों से पहले और अक्षरों की बाद की जो human race है जो मानविय प्रजाती है उसमें क्या-क्या बदला आये है तो आज हम इसके कुछ question answers करेंगे हम चाहें तो और भी question answers कर सकते थे लेकिन हम जादा question answers का नूड यहाँ पे नहीं लेंगे क्योंकि इस chapter में उतने जादा questions मुझे नहीं मिले है if you can suggest me you can suggest it's open for everybody तो सबसे पहला प्रशन जो मैंने रखा है वो है क्या अक्षरों की खोज इश्वर ने की है नहीं अक्षरों की खोज मानव ने की है नहीं अक्षरों की खोज मानव ने की है next question यह धर्ती कितने साल पुरानी है यह धर्ती कितने साल पुरानी है यह धर्ती लगभग पांच अरब साल पुरानी है कितने साल तक धर्ती पर कोई जीव जन्तु नहीं थी कितने साल तक धर्ती पर कोई जीव जन्तु नहीं थी दो तीन अरब साल तक धर्ती पर किसी प्रकार के जीवजन्तु नहीं है Next question मानब ने धर्ती पर कब जन्म लिया? मानब ने धर्ती पर लगभग 5 लाक साल पहले जन्म लिया Next question है आदमी ने खेती कब शुरू की? आदमी ने खेती लगभग दस हजार साल पहले करनी शुरू की उसके बात next question है इनके answers थोड़े long है प्रागैतिहा से काल के आदमी अपनी बात कैसे व्यक्त किया करने थी? प्रागैतिहा से काल के व्यक्ती अपनी बात कैसे व्यक्त किया करते थी? प्रागैतिहा से काल के आदमी अपनी बात चित्रों, संकेतों, आदी के माध्यम से व्यक्त किया करते थी ठीक है नेक्स्ट है पत्थरों का इस्तमान मानव ने किस लिए शुरू किया प्रागैतिहासिक काल के आदमी पत्थरों का उपियोग खेती करने और शिकार करने ही दू हतियार बनाने के लिए शुरू किया प्रागैतिहासिक साल के आदमी पत्थर का उपियोग खेती करने शिकार करने ही दू हतियार बनाने के लिए शुरू किया तामबे और कांचे का इस्तमाल पहली बार मानव ने कब किया तामबे और कांचे का उपियोग लगभग 10 हजार साल पहले मानव ने धरती पर अपने लिए ऑजार और गेहनों के लिए शुरू किया है ठीक है तो यहीं तक रखते हैं हम लोग एक्सरसाइज जो आइन क्वेशन आंसर जो है इतना आप करके मुझे शूर करेंगे धनीवाद